लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें देवर्शी गुरुदेव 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 कहां है आप आप कहां है गुरुदेव अपने शिष्चे की पुकार सुनिए गुरुदेव पधारु है गुरुदेव गुरुदेव प्रणाम गुरुदेव मेरे प्रभु को किसी ने आहद कर दिया है मैं बहुत लजजेत ह 망 सेङी को वह क्रुदेव डुरुदेव रायन हनुमान तुम तो वर्दानी हो वजरांगी हो भगवान शिव के अंच अवतार हो अपने प्रभु को संकट में देखकर इस समय तुम अपने आपको भूल बैठे हो धैर्य धरो शुरी राम तो सुरुष्टी के पालक है भगवान विश्णु के अवतार है इस संसार में ऐसी कोई शक्ति नहीं जो उन्हें आहत या बेसुत कर सके यह तो उनकी लीला है नहीं गुरुदेव प्रभु श्री राम और भाया लक्ष्मी इस समय घोर संकट में है और यदि यह उनकी लीला भी है तो भी मैं उन्हें इस थीती में नहीं देख सकता कि आप मेरे गुरुदेव है क्रिपया मुझे बताइए कि उन्हें संकट से जुड़ाने के लिए मुझे क्या करना चाहिए अपनी व्याथा लेकर तुम्हें शिव्शंकर की शरण में जाना चाहिए तुम्हारा मार्क दर्शन करेंगे रूद्रा अवतार को रूद्रही मा अवशक्ता नहीं है हनुमान मैं तुम्हारे पालक पिता पवन देव को सुछना देता हूं हो सकता है वे तुम्हारी को इसायता करें हनुमान अपनी व्याकुलता छोड़कर शांत मन से भगवान शिव की शरण में पहुचो तुम्हारे सांग कड़तूर हो जाएंगे मेरी शुब कामना है और आशरवाद तुम्हारे साथ है हनुमान जैसी आपकी आदिया करें प्रणा हो तुम्हारा कल्यान हो मेरी शुम्हारे साथ हो तुम्हारे साथ है शिव शंकर भोलेनात कहां है आप शीखर प्रकट हो ये प्रभू शीखर प्रकट हो ये अपने भक्त की पुकार सुनिये प्रभू अपने भक्त की पुकार सुनिये और शीखर प्रकट हो ये कि शिर्शंगा कि क्या आपने भी इस विद्वक्ति में मुख मोर लिया है प्रभू हनुमान को इस घोर संकट में अकेला चुड़ दिया कि एक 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 मुझे इतना विवश और निर्बल क्यों बना दिया प्रभू किस लिए किस लिए परिस्थितियां चाहे कितनी भी भीजन क्यों नहीं परन्तु हनुमान चटान की तरह अधिक रहेगा जिदु हनुमान नहीं साहस छोड़ दिया तो शिव शंकर और श्रीराम की महिमा में कौन विश्वास करेगा आपको मेरी पुकार सुननी पड़ेगा आपको प्रकट होना पड़ेगा आप आप रुत्रावदार हनुमान को इस तरह मजधार में छोड़कर नहीं जा सकते प्रभू आपको नहीं जा सकते प्रकट Information aware आपको प्रकर लिक्राभू ओम नमस्टिवाई हुआ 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 है यह क्या हो गया प्रभू बाना राजसुग्री निराश मत हो ये प्रभू श्रीराम के सुध शिग्र ही लौट आएगी जाब बंतली मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मैं करूं तो क्या करूं चाचाश्री चाचाश्री आप यहां है और हनुमान पता नहीं कहां चले गए अंगर इस अंकट की घड़ी में हनुमान पता नहीं कहां चले गए और यह भी पता नहीं कि लोटेंगे कब चाचाश्री हनुमान को इस समय हमारे साथ होना चाहिए था पता नहीं शत्रु इस अफसर का लाब उठाकर आक्रमण ना कर दें ऑрипतो चाहिएएंषव्गरा बांगरा ये शोनिया धा चशिंगा ता लोस्तुटझ अवते सर्त की सुन लासिएभरा च्तिंगर प wrapper प्क्राश्परा तर दोगा प्रद्रा अवतार हनुमान प्रणाप प्रणाप शिपजनकर कहां प्रणाप क्या इस विपत्ती की घड़ी में भी आपको परिक्षा लेनी की सूजी थी परिक्षा कैसी परिक्षा हनुमान सब कुछ जानते हुए भी अंजान ना परिक्षा यह सत्य नहीं है हनुमान कि हम सब कुछ जानते हैं परन्दु सब कुछ जानते हुए भी विदी के विधान को कैसे बदला जा सकता है कैसा विधान और वो कौन सा विधाता है जिसके विधान को आप नहीं बदल सकते हैं आप रुद्रशिव शंकर इस स्विष्टी के निर्मान पालन और संघार के आधी करता है। संसार में ऐसा कौन सा कार्य है जिसे आप नहीं कर सकते प्रभू जिसे आप नहीं कर सकते। हनुमार तुम इस समय भाव विवल हो रहे हो। तनिक शांत मन से विचार करो कि जिन घटनाओं का निर्ने बहुत पहले हो चुका है। उन घटनाओं के शंकलाओं को हम कैसे तोड़ सकते हैं। अर्थात हमान विश्म के अवदार सर्व शक्ति मान श्री राम को नागपाश से बांध कर उन्हें घायल और बेसुत करने का निर्ने बहुत पहले हो चुका है। प्रभू क्या आग की स्रिष्टी में तोई राम शक्त्रों श्री राम से भी अधिक शक्ति शाली है। कुल बटाईजिए अब ग Recre장님 का उत्तर दीजी प्रभू शान्त अनुमान शांत कि राम लक्षीमन जिस नाग जब कि नाग माता ने नाग करन्या सती शुलोचना के सुःग की रक्षा के लिए प्रादान कर दिक शुया है हां हनुमान मेगनाद नागपाश का दुरुपयोग किया है उसने बिनापूर वह सोच ना दिये राम लक्षमन को नागपाश में बाद दिया यह नागपाश बहुत ही विशैला और कठो जिसे मैं रोद्र अवतार हनुमान भी नहीं तोड़ पाया इस नागपाश मुझे भी नडेला है तक देख रहा हूं हनुमान तुम्हारे मन के घावों को भी देख रहा हूं परन्तु जब तक नेलकंड महादेव का अंच रोद्रावतार हनुमान इस विश्च के दंश को पचाएगा नहीं हनुमान से कहने हैं नहीं चाहिए महादेव नहीं चाहिए नहीं चाहिए मुझे रोद्रावतार हनुमान का गौरव यदि मुझे इतना बिवश और बल्हीं नहीं बनाना था तो मुझे रुद्रवदार के रूप में जन ही पूंद जो हनुमान अपने स्वामी की रक्षा ना कर सकता हो जो हनुमान अपने स्वामी को कश्टों से मुक्ष ना कर सकता हो उस हनुमान के जीवन जीवित का अर्थ तुम भूल जाते हैं कि वर्दानी नागों का विश्व मारक होता है वो किसी को जीवित में परन्तु श्रीहरी के अवतार श्रीराम और शेशा अवतार लक्षमन के जीवन के इस नाग दंश से कोई हाने नहीं पुझेगे क्योंकि ऐसे सहस्त्रो नागों का विश्व उनके अमरित में शरीर का कुछ नहीं दिगार सकती श्रीराम और लक्षमन केवल बेसुद होएंगे और वो शिग्र ही सुद में लोटाएंगे अर्थात मेरे प्रभूश्री रामन और बैया लक्षमन फिर से पहले के सवान हस्ते मुस्कुरादे दिखाई पड़ेंगे ये भी तो विदी का विधान है हनुद ये दुरघटना वानर सेना को सचेथ और रुद्रावतार हनुमान के धैरी की परिक्षा के लिए ही घटी वानरों को ये समद लेना चाहिए कि उनका शत्रु साधारण नहीं है कि युद्ध में प्रारंभिक सपलता के पश्याद उनमें विजयोनमाद होने लगा और वे रावन और उसकी राक्षासी सेना को कायर और बलहीन समदने लगे थी मैं भी यहीं समस्क्राइब करते हैं हो सकता है ये दन मुझे अपनी उसी प्राइब करता है नहीं हुआ है ऐसा नहीं हो कि परन्तु अपने बल और सौभाग्य पर अपने पुरुशार्थ से अधिक विश्वास कभी ना करने हैं क्योंकि भाग्य भी उन्हीं लोगों का इसे लिए ये निराशत छोड़ो जैसी आपकी आग्या प्रबर जैसी आपकी आग्या यदि भाबावेश में मैं आपसे कुछ अनुचित कह गया हूं तो मैं आपसे क्षमा चाहता हूं प्रबर शमा कैसी शमानुमन और किस से शमा पुद्रा अवतार ने रुद्र से जो कुछ का है हमें प्रसनता है अनुमन कि तुम्हारा मन अप्षान्त हो चुका है कि तुम्हारा कल्यान हो जैसी अ कि अ